नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं, प्रीज डिजिटल एजूकेशन, मैथ, क्लास फोर्थ, चैप्टर बन, एक्सरसाइज बन पोईट वन, फर्स्ट चैप्टर, बन. चलो आज हम करते हैं क्लास फॉर्थ की फर्स्ट चैप्टर जिसमें हम सिखेंगे आज फाइव एंड शिक्स डिजिट पहले आप से यह समझें कि फाइव एंड शिक्स डिजिट वन डिजिट के बारे में जो पता होगा तब ही हम सिखेंगे तो आज हम स्टार्ट करते हैं वन डिजिट तो पहले करते हैं वन फर्स्ट चो डिजिट होता है न वहता है वन टू नाइन यह क्या होता है फर्स्ट डिजिट क्यूंकि इसके अंदर आपको बाता है जैसे एक जंपल के लिए लिए वन टू त्री यह वन डिजिट है तसलिए वन टू नाइन तक क्या है वन डिजिट 1 digit, ठीक है, फिर नेक्स्ट करते हैं, लिए से 1 प्लस 10, 1 करेंगे, यह क्या होगा है 10, तो यह क्या होगा, यो होता है, 10, 2, 99, कौन से डिजिट में आएगा? 2nd digit, ठीक है, समझ भी है न आपको, तो अराम से चाहिए, जहां भी समझना है, यह आप पूछ चकते हैं क्योंब टो जी दिजित है ना 99 1 & 2 है यह 2 डिजित में आते हैं इस 10 & 99 के बीच में जो भी आते हैं वी से 33 2 डिजित है ना तो ऐसे ही जैसे 76 यह क्या है 1 & 2 2 डिजित तो 2 डिजित तो आपको समझ में आ गया होगा जैसे मान लो 86 क्या है यह 1 & 2 तो यह कौन से डिजित में आएगा 2 ठीक है हम आगे करते हैं 3 डिजित 3 डिजित में 99 तक बताया था इसमें प्लस 1 कर दकते हैं तो यह क्या होगा है 100 ओके और यह क्या होगा 1 2 3 तो यह होगे 3 डिजित ठीक है जैसे 100 से 100 तो 999 तो यह कित में आगे 3 डिजित में इसके बीच में जो भी है वो सब 3 डिजित में आएंगे मान के जालो 1 1 11 यह क्या 1 2 3 3 डिजित इसमें कितने डिजित है 1 2 3 डिजित के अंदर आता है और वैसे ही हम के लेंगे 999 प्लस 1 कर देते हैं तो इसमें चेंज हो जाएगा तो इसमें कितने डिजित हो गए 1 2 3 4 4 डिजित हो गया प्लस 2 कर देते हैं तो प्लस 1 डिजित डिजित को गएंगे यह कौन से डिजित मेंगे 4 डिजित digit इसके बीच में जो भी आएगा वर फोर डिजिट में आएगा जैसे मांद लो 7683 तो यह कौन से डिजिट में है फोर डिजिट अब यह पुछो कि यह फोर डिजिट कैसे है तो देखो 1234 एसे भी आप याद रख सकते हो यह फिर करो वन्स तैन हम्रों थाउजंद यह मान की चालो कि ताउजंद यह में वुछ बड़ यह से लेखो ने बटेखो नेर नैनननननन थच्छों न現ननननननन थश्ड़ालों रिजिट रजिए ₹णहन रख यह से रूरों सिर रखें से लो जिगा कि पकाते है Song 9999 इसमें अगर हम plus 100 कर देते हैं तो यह किसमें चेंज हो जाएगा कि 50 के जाएगा हुआ है समझ की sabzi जाएगा सृएगा स strict हुआ हम टे देघहन आङ़गा कि वह किसमें तंद।ंद हैं तंदल तन्द जङ हुआ हो जाएगा इसमें तॉड़ हो जाएगा थन्दीज टन किमने दिजें और्न यत तहगेगा हैं जाएगा कि हुआ हो वर म३ जाए अब हम एक्जम्पल के तोर पे लिग दिखते हैं एक्जम्पल के तोर पे एक्जम्पल के तोर पे असम फ्यार है नब यह क्या हुए फन तन हंड़ड ताउटन तन ताउटन तो ये 10 थाउटन्स को और रहिए तो आपको ये थो पता चलिगा हो ना 5-digit क्या है तो हम करते हैं 6-digit क्या है 1st अगर साइज इसी पर है 1st chapter इसी पर है तो फेले हम 1.1 कर रहे हैं इसमें है 5-digit और 6-digit 1st chapter जल्दी में लिख दिया तो 1.1 अक्सराइज इसमें 5-6-digit राइटिंग समय में आ रही है 1st 10 100,000 10,000 फ़ लाख तो देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 लाख में कितने दिजित होते हैं 6 दिजित 6 दिजित होते हैं ठीक है लाख में कितने दिजित होते हैं 6 दिजित होते हैं तो अब हम स्टार्ट करते हैं आठेसरीज का 1st एजमपल 1st कोच्चन करेंगे उसमें हमें 1st कोच्चन है उसका एपार्ट तो जिसमें आप में टीमबुक में देच सकते हैं पहले में बनाई होई है 4 0 आप बना लेना कैसे कोपी पर इसमें बना दिया हमने 3 0 इसमें बना दिया हमने 2 0 इसमें बना दिया हमने 4 0 5 0 इसमें बना दिया हुआ है आप आरां से देख लेना कोई भी समा हो सकता है इसमें कुछ भी हो तो हम इसको कैसे लिखेंगे मतलग है मतलग है रीड दा है क्यूब एंड राइड द नमबर बोथ इन वर्स एंड फिकर्स इनको हमने दर्शान है तो क्या हुआ यहांचे लगेंगी इनको के लिखेंगे लेजर में तर चाहान दूए लेजर दो नमबर इसमें दर्शाना थीओ तो इसमें इप सिक्स पार्ड नाइन इसके यह रहां एवी यह से तो आप यह प्रेक्टिस करना इसमेंट बोक्स में उताना अगर कोई प्रोब्लम आ रही है तो और सेकेंड कोश्चन करते हम रिपरजेंट था फ्लोइंग नंबर्स ओन दा एबक्यूप इन यूगर नॉटबॉक दैसे नोने दिखाया है 983 98325 इसको हमने एबक्यूप में दिखाना है तो वही करेंगे आपको अपी में इसकी 5 है तो यहां पे आप 5 करोगे जैसे गोड़े लगा लेना वैसे मैं तो आपको सिंपल बता रही हूं 2345 होगे इसमें 2 करना है यह 123 यह जैसे जितनी डिखा रुक है काउंटिंग वैसे विजय करना 123456789 टेक टेक ट्रीट 1234567 टेक टेक है इसके भी कई पारट है वो भी आप कर लेना और था क्वेश्चन है राइता नम्र नम्र राइता नम्र रू फ्रू था गीमन नमर्च तो जैसे लिखा है 40,780 तो हमें इतर साने हैं जैसे लिपा हुआ हुआ है 40,000,780 तो इसको हमें नंबर में लिखना है, नंबर में दिखाना है तो ग्राफ देखो, 40,000 40,000,780 तो इसको आप करके देखो 1,10,100,000 तो 10,000 तो 40,000 हो हुआ है, जैसे आपको करना है 3rd question और 4th question में वही है, इतका उल्टा है, नंबर नंस 4 ता गीवन नंबराल्स, मतलाव जैसे दिया हुआ है, इसको हमें उल्टा लिखना है, अब इसको हमें थाउंट लिखना है, तो हम क्या करेंगे, 1,100,000, 1000.10,000 था हम क्या करेंगे, 1733,000,000 दूजद लिखना 199,000 differentiate करें टेक है ऐसे घरना है और इसके जाइज में आज के लिए नहीं है और समय आप कर लेना अगर कोई प्रोब्लम आई तो मदाना कल हम करेंगे पहले स्वेलु प्लेस बेलु यह सेकंड चेप्टर 1.2 आज के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो में आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर करना आपको हर चीवटर की हर एक्सरसाइज की वीडियो मिलेगी दिससे आप फ्रेमें सीख सकते हो थैंक्यू